दें। ये तो हंड्रेड परसेंट तय था कि बच्चे एग्ज़ाम में अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाते, अगर एग्ज़ाम कंडक्ट भी होता तो, क्योंकि उनका आधा ध्यान तो कोरोना पर ही रहता। तो अगर ऐसे में एग्ज़ाम रद्द भी करना पड़ा तो इसमें कोई गलत डिसीज़न नहीं है। इधर पेरेंट्स को भी चिंता बनी रहती है कि उनके बच्चे सही हैं या नहीं हैं, वो अपना कोरोना से सही प्रिकॉशन ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं, और उन्हें न चाहते हुए भी अपने बच्चे को घर से बाहर भेजना पड़ता है एग्ज़ाम देने के लिए।
आप सभी को जय हिंद। मेरा नाम Gaurav Gauri है। तो बोर्ड परीक्षाओं को रद्द किया जाना सही है या गलत है, इसके बारे में मैं दो तथ्य आपके सामने रखना चाहूँगा, दो फैक्ट्स के ऊपर बात करना चाहूँगा। पहला फैक्ट तो ये है कि भारत की जो शिक्षा प्रणाली या एजुकेशन सिस्टम के रूप में जिसे हम जानते हैं, वह सिस्टम ये कहता है कि किसी एग्ज़ाम या परीक्षा के उपरांत जो परीक्षार्थी है उसके सफल या विफल होने के आधार पर उसे अगली कक्षा में प्रमोट किया जाए। भारत के अगेंस्ट अगेंस्ट तो नहीं, उसके बिल्कुल विपरीत एक ऐसा देश है जिसका नाम है फिनलैंड। उसकी शिक्षा प्रणाली में एग्जाम्स कंपलसरी नहीं होते हैं। तो basically this is the culture of the examinations, जिसमें भारत का यह फैसला या भारतीय सरकार का यह फैसला कि परीक्षाओं को रद्द किया जाना चाहिए, ये बिल्कुल ही गलत है, ये ऐसा नहीं होना चाहिए। और दूसरा तथ्य यह है कि हमें परीक्षाओं के महत्व को समझना पड़ेगा। जितना आवश्यक होता है किताबों को पढ़कर ज्ञान लेना, उतना ही आवश्यक होता है परीक्षा परीक्षा से सफल होकर अगली कक्षा में प्रमोट होना। तो इसकी महत्व को भी समझना पड़ेगा। कल को अगर कोई भी ऐसी त्रासदी आती है जहाँ पे ये पता लगता है कि वायुमंडल में जहरीली गैसें बहुत ज़्यादा फैल गई हैं, तो क्या हम सांस लेना छोड़ देंगे? तो हमें महत्व को समझना पड़ेगा। जिस तरह हम ऑक्सीजन को लेना नहीं छोड़ सकते, then how can we leave exams in our education system? So these are the two facts I want to share with you all.
तैयारी और अच्छी करनी चाहिए और साथ ही ये गाना भी सुनना चाहिए जो है कैलाश खेर की आवाज़ में।